दोस्तों में सुनील, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे में बात करेंगे विश्व विजेता सिकंदर की। मार्कस कर्टियस ने सिकंदर की जीवनी हिस्ट्री ऑफ अलेक्जेंडर में लिखा था, सिकंदर के बाल सुनहरे और घुंघराले थे। उनकी दोनों आंखों का रंग अलग अलग था। उनकी बाईं आंख सिलेटी थी और दाहिनी काली। उनकी आंखों में इतनी ताकत थी कि सामने वाले को उसे देखने भर से दहशत हो जाती थी। सिकंदर हमेशा होमर की किताब the Iliad of the casket अपने साथ लेकर चलते थे। यहाँ तक कि सोते समय भी वो उसे अपने तकिए के नीचे रखते थे। प्लूटार्क सिकंदर की जीवनी the life of Alexander the Great में लिखते हैं, सिकंदर ने देह के आनंद में कभी कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई, जबकि दूसरे मामलों में उनसे साहसी और निडर कम लोग हुए होंगे। बचपन से ही महिलाओं के प्रति उन्होंने सम्मान का भाव रखा। ये वो जमाना था जब गुलाम लड़कियों, रखैलों और यहाँ तक पत्नियों को निजी संपत्ति समझा जाता था। वे लिखते हैं, सिकंदर की मां ओलंपिया लड़कियों में उनकी अरुचि से इतनी परेशान हो गई कि उन्होंने उनमें विपरीत लिंग के प्रति रुचि पैदा करने के लिए एक सुंदर वेश्या कैलिक्सेना की सेवाएं ली, लेकिन सिकंदर पर उसका कोई असर नहीं पड़ा। बाद में सिकंदर ने खुद स्वीकार किया कि सेक्स और नींद उन्हें हमेशा याद दिलाते थे कि उनका शरीर नाशवान है। तेईस साल की उम्र में विश्व विजय का अभियान। तेईस वर्ष के राजकुमार सिकंदर ने तीन सौ चौंतीस ईसा पूर्व में मैसेडोनिया, ग्रीस से दुनिया जीतने के अपने अभियान की शुरुआत की थी। सिकंदर की सेना में एक लाख सैनिक थे, जो दस हजार मील का रास्ता तय करते हुए ईरान होते हुए सिंधु नदी के तट पर पहुंचे थे। 326 ईसा पूर्व की शुरुआत में जब सिकंदर ईरान में थे, उन्होंने भारत के नज़दीकी शहरों के राजाओं को संदेशवाहक भेजकर कहा कि वो उनका नियंत्रण स्वीकार कर लें। जैसे ही सिकंदर काबुल की घाटी में पहुंचे, इन राजाओं ने उससे मिलना शुरू कर दिया। उनमें से एक थे भारतीय नगर तक्षशिला के राजकुमार अभी। सिकंदर के प्रति अपनी निष्ठा दिखाने के लिए उन्होंने सिकंदर को पैंसठ हाथी भेंट किए ताकि उनका इस्तेमाल सिकंदर अपने आने वाले अभियान में कर सकें। तक्षशिला सिकंदर की इतनी आवभगत इसलिए कर रहा था क्योंकि वो चाहता था उसके दुश्मन पोरस से लड़ाई में सिकंदर उनका साथ दे। मार्कस कर्टियस लिखते हैं, तक्षशिला ने जानबूझकर सिकंदर के लिए भारत के द्वार खोल दिए थे। उसने सिकंदर की सेना को अनाज से लेकर पांच हजार भारतीय सैनिक और पैंसठ हाथी भेंट किए। उनका युवा जनरल संद्रोकुप्तोस भी उनके साथ हो लिया। सिकंदर ने तक्षशिला में दो महीने बिताकर वहां के राजा की मेहमानवाजी का आनंद लिया। सिकंदर के जीवनीकार फिलिप फ्रीमैन अपनी किताब अलेक्जेंडर द ग्रेट में लिखते हैं, इस मोड़ पर सिकंदर ने अपनी सेना को दो भागों में विभाजित किया। उन्होंने हेपेस्टियन के नेतृत्व में एक बड़ी सेना खैबर दर्रे के पार भेज दी ताकि वो रास्ते में पड़ने वाले कबायली विद्रोहियों को कुचल सके और इससे भी जरूरी जल्द से जल्द सिंधु नदी पर पहुंचकर एक पुल बना सके ताकि सिकंदर की सेना नदी पार कर सके। वे लिखते हैं, इस रास्ते पर कई भारतीय राजा और बड़ी संख्या में इंजीनियर सिकंदर की सेना के साथ चल रहे थे। सिकंदर एक घुमावदार रास्ता लेते हुए हिंदुकुश के पूर्व में गए ताकि वो उस तरफ रहने वाले कबायलियों को अपने नियंत्रण में कर सके।